हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के वीडियो में। तो यार इस वीडियो में जो है हम आपके STRAIGHT LINES चैप्टर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं और फॉर्मूलेस सबको रिवाइज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यार सारी चीजें आपकी रिवाइज हो जाएगी और उसके बाद आपको केवल जो है क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिए। तो जो भी मतलब यार आपके STRAIGHT LINES में जितने भी आपके इंपॉर्टेंट फॉर्मूले है सब मैं ट्राई करूंगा यहाँ पे कवर करने का, वो भी जितना कम टाइम में है उतने कम टाइम के अंदर। तो यहाँ पे यार फटाफट आपका जो है चीजें रिवाइज हो जाएगी और मैं ट्राई करूंगा कि और भी चैप्टर्स पे इस तरीके के वीडियो लाऊं। और अगर आप लोग यार इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि इसी तरीका और भी एक्साइटिंग कंटेंट इस चैनल पे लगातार आता रहेगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं हम STRAIGHT LINES को। तो सबसे पहले यार हम देखते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला। अब अगर हमें दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो वो किस तरीके से निकलता है। मान लीजिए कि दो पॉइंट्स आपके देके रखे x one comma y one and x two comma y two, और उनके बीच का डिस्टेंस डी है। तो वहां पे हम सिंपल सा ये फॉर्मूला यूज करते हैं, d is equal to root over x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, और इसकी मदद से जो है हमारा इस दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकल आता है। अब हम जो है सेकंड बेसिक फॉर्मूला अगर देखें तो वो आ जाता है हमारा सेक्शन फॉर्मूला। सेक्शन फॉर्मूला के अंदर क्या होता है कि मान लीजिए कोई एक पॉइंट है, वो इन दो पॉइंट्स को जो है इंटरनली डिवाइड कर रहा है एम इस टू एन में। तो ये पॉइंट कह लीजिए x one comma y one है और ये पॉइंट कह लीजिए x two comma y two है, और यहाँ पे ये जो पॉइंट अपन का डिवाइड कर रहा है पी पॉइंट, इसके कोऑर्डिनेट से एक्स कॉमा वाई। तो अगर हमें एक्स कॉमा वाई निकालना है तो हमें सिंपली ये फॉर्मूला यूज करना रहता है x is equal to m into x two plus n into x one divided by m plus n. तो यहाँ पे प्लस साइन कब यूज करना है और माइनस साइन कब यूज करना है, तो प्लस साइन हमें तब यूज करना है जब वो पॉइंट हमारे जो ये दो पॉइंट्स है और ये मतलब जो स्ट्रेट लाइन है इसको इंटरनली डिवाइड कर रहा हूँ, जैसा कि आप इस फिगर में देख सकते हैं। अब अगर मैं बात करूं कि भाई मान लीजिए ये पॉइंट यहाँ कहीं पे है, पॉइंट पी यहाँ पे है और हमारे जो कोऑर्डिनेट्स है वो सेम के सेम है, तो अब ये इन दोनों पॉइंट्स को एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप कह लीजिए जो डिस्टेंस का रेशियो रहेगा वो ये m हो जाएगा और इस पॉइंट से यहाँ पे हो जाएगा n। तो इस तरीके से m is to n में डिवाइड कर रहा है। तब हमें क्या लेना है, तब हमें जो है यहाँ पे नेगेटिव साइन लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से नेगेटिव साइन अपना कब यूज होगा, जब एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा हूँ। अब हम नेक्स्ट चीज देखते हैं। तो नेक्स्ट चीज जो है वो है यार हमारी बेसिक ट्राइंगल से रिलेटेड कुछ टर्म्स जो कि हो जाते हैं centroid, in centre, ex centre, circum centre, ortho centre. तो सबसे पहले अपन सेंट्रॉइड पर नजर डालते हैं। सेंट्रॉइड सिंपली क्या है, तो ये है इंटरसेक्शन ऑफ मीडियंस, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए ये पॉइंट ए है, तो यहाँ से एक मीडियन ड्रॉ करी। मीडियन क्या करता है, जो अपोजिट साइड है उसको इक्वल इसमें बांट देता है, ठीक है, बाइसेक्ट कर देता है उस साइड को। यहाँ पॉइंट बी से अगर आपने मीडियन डाली तो ये इसने इस तरीके से डिवाइड किया, और यहाँ से भी मान लीजिए ये अपन ने मीडियन ड्रॉ करी तो इस तरीके से जो है इसने डिवाइड कर दिया। तो ये जो हमें यहाँ पे पॉइंट मिला ना, ये हमारा हो जाएगा सेंट्रॉइड। और इसको जनरली रिप्रेजेंट अपन पॉइंट जी से करते हैं, तो यहाँ पे इसलिए मैंने जी यूज किया। और इसका कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, x one plus x two plus x three divided by three comma y one plus y two plus y three divided by three. और इस तरीके से जो है आप इसका निकाल सकते हैं कोऑर्डिनेट्स। अब एक और बात यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट नोट करने वाली, ये जो हमारा सेंट्रॉइड रहता है ना, ये कोई भी मीडियन को टू इस टू वन के रेशियो में डिवाइड करता है। तो ये पॉइंट भी कभी-कभी काफी ज्यादा यूजफुल है, इसलिए इसे याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं अगले इन सेंटर और एक्स सेंटर के कोऑर्डिनेट्स। तो इन सेंटर बेसिकली क्या होता है, जो कि मतलब इंटरनल एंगल बाइसेक्टर्स से हमें पॉइंट मिलता है। तो यहाँ पे जैसे कि ये वाला है, यहाँ पे इंटरनल बाइसेक्टर इस एंगल को कौन सी लाइन बाइसेक्ट, ये इस तरीके से ये वाली लाइन जो है बाइसेक्ट कर रही होगी। सिमिलरली यहाँ पे अगर हम एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करें तो वो क्या हो जाएगा इस तरीके से, और यहाँ पे अगर अपन ड्रॉ करें तो वो हो जाएगा हमारा इस तरीके से। तो ये जो हमें पॉइंट मिल जा रहा है ना, ये हमारा क्या हो जाएगा इन सेंटर। और एक्स सेंटर के लिए अगर हम बात करें तो एक्स सेंटर यानी कि एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर। अब यहाँ पे ये एक एंगल फॉर्म हो रहा है ये दो लाइंस की वजह से, ठीक है। साथ ही साथ जो है यहाँ पे एक और ये वाला एंगल भी तो फॉर्म हो रहा है, तो इसको जो भाई लाइन अपनी बाइसेक्ट कर रही होगी ना, वो किस तरीके से ड्रॉ होगी, इस तरीके से। सिमिलरली इधर भी हमें एक एक्सटर्नल मिल जाएगी, तो ये वाला कौन सा, ये एंगल को बाइसेक्ट करती हुई। तो ये जो दोनों लाइंस जहां पे भी मिलेगी वहां पे हमें जो है एक्स सेंटर मिल जाएगा। अब जैसा कि आपको दिख रहा है कि यहाँ पे हमें एक एक्स सेंटर मिला, सिमिलरली ये दो जो कॉर्नर्स है यहाँ पे अगर हम ड्रॉ करेंगे इसी तरीके से तो यहाँ भी हमें एक एक्स सेंटर मिलेगा। तो टोटल एक ट्रायंगल के लिए हमें तीन एक्स सेंटर मिल जाते हैं, इसलिए यहाँ पे मैंने I one से रिप्रेजेंट किया है। ऐसे ही आप फॉर्मूले को थोड़ा सा जो है चेंज करके आई टू और I three भी निकाल सकते हैं। तो सिंपल से ये कोऑर्डिनेट्स याद रखिए जिसकी मदद से अपन इन सेंटर और एक्स सेंटर को डायरेक्टली निकाल सकते हैं। बाकी ये डेफिनेशन का भी यूज करके जो है आप निकाल सकते हैं उसके, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं सरकम सेंटर और ऑर्थो सेंटर की। तो सरकम सेंटर सिंपली क्या हो जाता है, वो हो जाता है हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ साइड्स, और ऑर्थो सेंटर हमारा क्या हो जाता है, जो कि एल्टीट्यूड से हमें मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सरकम सेंटर के लिए हमें क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ साइड्स। तो ये साइड है, यहाँ से मान लीजिए कोई परपेंडिकुलर इस तरीके से हमने ड्रॉ करी, ठीक है ना, तो इसने इस साइड को बाइसेक्ट करते हुए ऐसे ही हमें इधर भी एसी के लिए भी कर दीजिए, एबी के लिए भी ड्रॉ कर दीजिए, तो जो भी इंटरसेक्शन मिलेगा वो हमें क्या दे देगा, सरकम सेंटर। और ऑर्थो सेंटर के लिए क्या हो जाता है, एल्टीट्यूड्स जो कि हम ड्रॉ करते हैं वर्टेक्स से, तो ये हो गई हमारी एल्टीट्यूड, then यहाँ पे ये हमारी एल्टीट्यूड, और इसी तरीके से हमारी ये एल्टीट्यूड। तो ये हमें क्या मिल गया, ये हो गया हमारा ऑर्थो सेंटर, ठीक है। एक और जो कि प्रॉपर्टी काफी ज्यादा यूजफुल है वो ये है कि कोई भी ये जो हमारी जीओसी रहती है, जीओसी यानी कि जी मतलब हमारा सेंट्रॉइड हो गया, ओ हमारा ऑर्थो सेंटर हो गया और सी हमारा सरकम सेंटर हो गया। ये तीनों जो पॉइंट्स होते हैं ना, ये एक लाइन पे लाई करते हैं। और खास बात ये है कि जो जी रहता है, सेंट्रॉइड रहता है, वो ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर को जो लाइन ड्रॉ कर रहे हैं उन दोनों को ज्वाइन करते हुए उसको टू इस टू वन के रेशियो में डिवाइड करता है। तो ये पॉइंट भी आपको काफी ज्यादा यूजफुल रहेगा एग्जाम्स में। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट हो गया आपका एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल के लिए आपको सिंपली ये फॉर्मूला यूज करना रहता है, जहां पे आपको तीन कोऑर्डिनेट्स दिए रहते हैं, x one comma y one, x two comma y two and x three comma y three. तो वहां पे हमें सिंपल से इस डिटर्मिनेंट को जो है लगाना है और हम जो है इजीली इक्वेशन निकाल सकते हैं। ठीक है, डिटर्मिनेंट को सॉल्व करिए और आपको आंसर मिल जाएगा। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा स्लोप फॉर्मूला। तो ठीक है, कोई भी यार दो पॉइंट हो गए उसको ज्वाइन करना है, तो ये लाइन का अगर हमें स्लोप निकालना है तो स्लोप बेसिकली हम इस तरीके से निकालते हैं, m is equal to y one minus y two upon x one minus x two, या फिर कह लीजिए y two minus y one divided by x two minus x one. और स्लोप क्या है बेसिकली, तो स्लोप ये है कि कोई भी हम जो लाइन ड्रॉ कर रहे हैं ना उसका एक्स एक्सिस के साथ जो है एंटी क्लॉकवाइज में जो थीटा एंगल बन रहा है वो, ठीक है, तो एंटी क्लॉकवाइज ये याद रखिएगा। तो यहाँ पे ये जो हमारा थीटा हो जाता है ना, ये हमें एंगल मिलता है और हमारा स्लोप हो जाता है basically tan theta, m is equal to tan theta. तो वही जो है हम इधर से निकालते हैं y one minus y two divided by x one minus x two. चलिए अब अपन देखते हैं different form of straight lines. तो different form of straight lines ये जो है क्वेश्चंस में कई बार अपन को डिसाइड करना रहता है कि अपन को कौन सी form of straight line use करनी है। तो सबसे पहला हो जाता है हमारा slope form y is equal to m x plus b. तो y is equal to m x plus b में आपको स्लोप तो समझ आ ही गया होगा। तो इस लाइन का मान लीजिए जो है स्लोप आपका m है और b यहाँ पे क्या है, तो b है हमारा y intercept. तो y intercept वो हो गया कि वो y axis को जहां भी काट रहा है, ठीक है, तो ओरिजिन से उसका डिस्टेंस, तो यहाँ पे ये जो है ये हो जाएगा b, ठीक है, तो y is equal to m x plus b. Then point slope form का के लिए हो जाता है, मान लीजिए इस लाइन का स्लोप जो है वो m है और ये लाइन जो है एक point x one comma y one से पास हो रही है, तो वहां पे हम पॉइंट स्लोप फॉर्म को यूज कर सकते हैं, y minus y one is equal to m into x minus x one. Two point form क्या हो जाता है कि जब अपन को बोल दिया गया है एक जो स्ट्रेट लाइन है वो दो पॉइंट से पास हो रही है, x one comma y one and x two comma y two, तो उस केस में हमें ये वाली जो है इक्वेशन यूज करनी है, y minus y one divided by y two minus y one is equal to x minus x one divided by x two minus x one. अब हम अगली बात करते हैं इंटरसेप्ट फॉर्म। तो इंटरसेप्ट फॉर्म हमारा बेसिकली क्या हो जाता है, x by a plus y by b is equal to one. A क्या हो गया, ए हो गया हमारा एक्स इंटरसेप्ट और बी हो गया हमारा वाई इंटरसेप्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, ये हो गया उसका एक्स इंटरसेप्ट और ये हो गया उसका वाई इंटरसेप्ट। तब आप इस इक्वेशन को यूज कर सकते हैं x by a plus y by b is equal to one. अब अगली जो बात करेंगे हम वो है नॉर्मल फॉर्म की। तो नॉर्मल फॉर्म में बेसिकली क्या होता है कि ये आपकी स्ट्रेट लाइन है, तो अगर मैं ओरिजिन से इस पे एक परपेंडिकुलर डालूं, ठीक है, ये मैंने ओरिजिन से इस पे एक परपेंडिकुलर डाली और जो ये स्ट्रेट लाइन है उसका डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन है मान लीजिए पी, और ये जो नॉर्मल है ना ये एक्स एक्सिस से एंगल बना रही है थीटा।
थीटा नहीं, यहाँ पे जैसे अपन ने अल्फा लिया है तो ये मान लीजिए कि यहाँ पे अल्फा एंगल बना रही है, तो उस केस में हमें जो है ये वाली इक्वेशन को यूज करना है, x cos alpha plus y sine alpha is equal to P. अब जो नेक्स्ट है वो है हमारा यार पैरामेट्रिक फॉर्म। तो पैरामेट्रिक फॉर्म में क्या होता है, मान लीजिए ये जो कोई भी स्ट्रेट लाइन है हमारी, ये x one comma y one point से पास हो रही है, साथ ही साथ ये एंगल जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस से बना रही है वो है हमारा थीटा। तो यहाँ पे ये वाला पैरामेट्रिक फॉर्म जो है अपना आ जाता है x minus x one upon cos theta plus y minus y one upon sine theta equal to r. अब आप सोच रहे होंगे कि आर क्या है यहाँ पे, तो ये वाला जो पॉइंट है ना, इससे कोई भी डिस्टेंस पे यार हम पॉइंट ले ले एक्स कॉमा वाई, उसका डिस्टेंस है ये आर, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम पैरामेट्रिक फॉर्म यूज कर लेते हैं, x minus x one upon cos theta plus y minus y one upon sine theta equal to r. और लास्ट जो है वो है हमारा जनरल फॉर्म। तो कोई भी यार अपन जो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है वो इस फॉर्म में हमेशा लिख सकते हैं, a x plus b y plus c, ठीक है। यहाँ पे ये जो है ए हमारा एक्स का कोफिशिएंट हो जाता है, बी जो है वो वाई का कोफिशिएंट, तो ए बी सी हमारे कोई भी रियल नंबर्स। तो इस तरीके से हमें ये जनरल फॉर्म मिल जाता है। अब अगली अगर हम बात करें तो वो है हमारी condition of collinearity of three points, मतलब थ्री पॉइंट्स जो है वो कोलिनियर कब होंगे। तो कोलिनियर का मतलब है कि वो जो तीनों पॉइंट है ना हमारे, वो ए बी सी, वो एक स्ट्रेट लाइन पे लाई करना चाहिए। तो तीनों के कोऑर्डिनेट्स मान लीजिए x one comma y one, x two comma y two and x three comma y three. तो ये अगर कोलिनियर है तो सिंपली हमें जो है ये डिटर्मिनेंट से हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं, x one, x two, x three जो हमारे फर्स्ट कॉलम में आ जाएंगे, y one, y two, y three जो हमारे सेकंड कॉलम में, और वन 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 यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस तरीके से हमें इस डिटर्मिनेंट को हमें जो है ऑलवेज इक्वल टू जीरो रहेगा। तो क्वेश्चन यही आता है, कभी इसमें जो है एक आधा वेरिएबल कर देंगे, के डाल देंगे और फिर के की वैल्यू निकालिए, तो आपको सिंपली इस डिटर्मिनेंट की मदद से वो वैल्यू निकालनी है। अब अगली जो चीज है वो है हमारी angle between two straight lines. तो ये आपकी दो स्ट्रेट लाइंस देके रखी है, जिसमें जो है फर्स्ट लाइन का मान लीजिए स्लोप है m1 and second line का जो स्लोप है वो है हमारा m2। तो इनके बीच का जो एंगल थीटा है ना वो हमारा हो जाता है tan theta is equal to mod of m1 minus m2 upon one plus m1 into m2। इस तरीके से जो है हम उनके बीच का एंगल निकाल लेते हैं। अब अगला जो चीज है वो है हमारा कि दो लाइंस कभी भी यार मतलब हमेशा जो है जनरल केसेस अपन देखते हैं तो वो पूछा जाता है आपसे कि दो लाइंस अगर आपकी पैरेलल है तो कुछ कंडीशन आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि उसमें ही कोई एक ना एक वेरिएबल डाल देंगे और उसकी वैल्यू आपसे पूछेंगे। तो यहाँ पे कंडीशन हमारी हो जाती है दो लाइंस अगर हमारी पैरेलल है, a upon A dash is equal to B upon B dash is equal to C upon C dash. तो ये दोनों जो है ये general equation of straight line लिखी है। तो यहाँ पे जो है एक्स के कोफिशिएंट हो गए, वाई के कोफिशिएंट हो गए, और ये जो हमारा कांस्टेंट है इनका रेशियो इक्वल आता है। और अगर इन दोनों लाइंस के बीच का हमें डिस्टेंस निकालना है डी, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है d is equal to mod of C one minus C two upon root over A square plus B square. और अगर हमारी दो लाइंस मान लीजिए परपेंडिकुलर देके रखी है, जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो इस केस में क्या लग जाता है formula, A A dash plus B B dash is equal to zero, ठीक है। अब अगली चीज जो है वो है हमारी a point and a line, ठीक है। तो एक पॉइंट और एक लाइन के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, तो वो सिंपली हो जाता है, मान लीजिए इस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट्स है वो x one comma y one और ये हमारी लाइन देके रखी है, तो ये लाइन हो गई a x plus b y plus c equal to zero. तो इनके बीच का अगर हमें डिस्टेंस निकालना है, ठीक है, ये d है, तो d is equal to हो जाता है हमारे a x one plus b y one plus c upon root over a square plus b square, और डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होता है इसलिए हमने यहाँ पे मॉड लगा दिया। अब अगली जो चीज है वो है हमारी reflection of a point about a line. एक कोई लाइन है L, ठीक है, और ये हमारा पॉइंट देके रखा है A, तो इस लाइन के अलोंग जो है उसका एक रिफ्लेक्शन आएगा, ठीक है, यानी कि ये पॉइंट का जो है इस लाइन से डिस्टेंस और उसके रिफ्लेक्शन का डिस्टेंस सेम रहेगा। यही सारे कॉन्सेप्ट्स को यूज करके जो है हमारा ये फॉर्मूला आ जाता है x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to minus two into a x one plus b y one plus c upon a square plus b square. तो यहाँ पे ये a x plus b y plus c is equal to zero जो है वो हमारी लाइन की इक्वेशन हो गई, और पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स है वो मान लीजिए x one comma y one दे के रखे, और इसके जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वो हमारे सिंपली हो जाएंगे एक्स कॉमा वाई। तो यहां से आपको एक्स और वाई निकल आएगा, यानी कि जो है आपको रिफ्लेक्शन के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे। तो इसे हम एक तरीके से इमेज भी बोलते हैं, ठीक है। तो इमेज रिलेटेड क्वेश्चंस हमें कई बार देखने को मिल जाते हैं। अब अगली जो चीज है वो है हमारी foot of perpendicular from a point on the line. तो कोई भी एक पॉइंट है और ये आपको लाइन देके रखी है x plus b y plus c is equal to zero, और यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट्स देके रखे वो है x one comma y one, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसका फुट आया जो कि हो गया ए डैश, तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो हो गए एक्स कॉमा वाई। तो इस फॉर्मूले को यूज करके आप निकाल सकते हैं। अब एक चीज आपने नोटिस की होगी, तो image of a point about a line के अंदर जो है हम ये जो फॉर्मूला यूज कर रहे हैं ना, इसके अंदर जो है माइनस टू आता है, जबकि फुट ऑफ परपेंडिकुलर में यहाँ पे बस माइनस आ जाता है। तो बस इतना सा फर्क है। अगर एक फॉर्मूला आपको याद हो गया तो दूसरा अपने आप ही याद हो जाएगा। तो इन केसेस में क्या है, कई बच्चे जो है वो यूज करते हैं यही वाला कॉन्सेप्ट कि इसका डिस्टेंस जो है इक्वल रहेगा, ठीक है, ये एक स्ट्रेट लाइन के अलोंग रहेंगे और उसकी मदद से जो है निकालते हैं। बट आप डायरेक्ट फॉर्मूले को यूज करिए ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो। चलिए अब हम नेक्स्ट चीज देखते हैं। नेक्स्ट चीज हो गई हमारी bisector of the angles between two lines, ठीक है। तो दो लाइन आपकी देके रखी है L1 और L2। L1 की इक्वेशन हो गई a x plus b y plus c is equal to zero, और L2 की इक्वेशन हो गई a dash x plus b dash y plus c dash is equal to zero. और ये जो है आपकी येलो वाली जो लाइंस हो गई वो हो गई आपकी उसके एंगल बाइसेक्टर। तो एक चीज आपने नोटिस करी होगी, ये जो है दो एंगल बन रहे हैं, एक यहाँ पे एक्यूट एंगल बन रहा है तो ये हो गया हमारा एक्यूट एंगल बाइसेक्टर, और यहाँ पे जो है हमारा ऑब्ट्यूस एंगल बन रहा है तो ये हो गया हमारा ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर।
अब ये चीज हम कैसे डिसाइड करें कि भाई यहाँ पे जो है ये जो इक्वेशन है वो हमारी एक्यूट, एक्यूट एंगल बाइसेक्टर की दे रही है कि जो है ऑब्ट्यूस एंगल की दे रही है। तो यहाँ पे इसलिए यहाँ पे जो प्लस माइनस साइन के लिए हमें चेक करना रहता है। तो सबसे पहली चीज ये कर दीजिए कि दोनों इक्वेशन को जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दीजिए, ठीक है, जिसके अंदर जो है हमारे कॉन्स्टेंट्स जो है दोनों ही पॉजिटिव हो जाए, सी वन और सी टू जो है दोनों पॉजिटिव हो जाए। देन आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो है हमारा A one A two plus B one B two अगर ग्रेटर देन जीरो है तो उस केस में जो है हमारा पॉजिटिव वाला हमें ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर देगा, ठीक है, और नेगेटिव साइन के साथ जो इक्वेशन रहेगी वो हमें एक्यूट एंगल बाइसेक्टर की जो है इक्वेशन देगी। और अगर A one A two plus B one B two is less than zero तो उस केस में हमारा पॉजिटिव वाला हमें एक्यूट एंगल बाइसेक्टर की दे देगा और नेगेटिव वाला हमें ऑब्ट्यूस की दे देगा। तो बस ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट करना है जिसकी वजह से हमें पता चल जाएगा कि कौन सी जो है ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर है और कौन सी जो है एक्यूट एंगल बाइसेक्टर है। जो देन नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है आपका वो है कंडीशन ऑफ कॉन्करेंसी। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमें चेक करना है कि तीन जो गिवन लाइंस है वो हमारी कॉन्करेंट है कि नहीं, वो हमें चेक करना है। तो कॉन्करेंट का मतलब हो जाता है कि तीनों लाइंस जो है एक पॉइंट से पास हो रही है। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं एल वन, एल टू और एल थ्री, और इनकी इक्वेशंस जो है आपकी जनरल फॉर्म में देके रखी है A one X plus B one Y plus C one is equal to zero, और इसी तरीके से बाकी दो की। तो उसके लिए जो हमारी कंडीशन हो जाती है वो ये हो जाती है, ठीक है। तो हमें determinant of A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three, इनका जो डिटर्मिनेंट है that must be equal to zero. Then जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा वो है pair of straight lines through origin, ठीक है। तो दो STRAIGHT LINES है that are passing through origin, तो उनकी जो हम कंबाइंड इक्वेशन लिखते हैं वो इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं A X square plus two H X Y plus B Y square equal to zero. और उस, उसे ये कंडीशन भी सेटिस्फाई करनी चाहिए कि H square must be greater than equal to A B, तभी जो है वो पेयर ऑफ STRAIGHT LINES को रिप्रेजेंट करेगी। अब अगर हमें जो है इसके बीच का एंगल अगर थीटा देके रखा है तो यहाँ पे कंडीशन हो जाती है कि tan theta is equal to mod of two root over H square minus A B upon A plus B. तो कई बार पूछा जाता है कि उन दोनों STRAIGHT LINES के बीच का जो है एंगल निकालना है, तो वहां पे आपकी ये इक्वेशन जो है यूज हो जाती है। अब जो हमारा आखिरी कॉन्सेप्ट बचा है वो है फैमिली ऑफ लाइंस, ठीक है। तो इसके अंदर जो है हमारी मान लीजिए दो इक्वेशंस आपको देके रखी है एल वन और एल टू, ठीक है। तो ये जनरल फॉर्म में देके रखी है A X plus B Y plus C equal to zero. तो इनसे जो है काफी सारी STRAIGHT LINES पास हो रही होगी, ठीक है। ये अगर ये एक पॉइंट पे यहाँ पे इंटरसेक्ट हुए तो ये, ये भी हो जाएगी, ये भी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपकी काफी सारी जो है STRAIGHT LINES पास हो रही होगी। तो उनकी जो इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी, इस तरीके से रिप्रेजेंट हो जाती है L one plus lambda L two equal to zero. तो यहाँ पे जो है लैम्डा एक पैरामीटर हो गया, जैसे जैसे हम चेंज करते जाएंगे हमें नई नई लाइंस की इक्वेशन मिलते जाएगी, ठीक है। तो और कुछ आपको एक हर कंडीशन देके रखेगी जिसकी मदद से जो है हमें एग्जैक्ट इक्वेशन पता चल जाएगी वो कौन सी स्ट्रेट लाइन के बारे में बात कर रहे हैं। तो बस आपको ये फॉर्म याद रखना है L one plus lambda L two equal to zero.
तो यहाँ पे यार हमारा पूरा चैप्टर खत्म होता है, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मुलेस वो हमने सब रिवाइज करे, वो भी यार जितना कम टाइम में पॉसिबल हो सकता था उसके अंदर। तो अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया है तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइए कि किस ये वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी इस चैनल को जरूर शेयर करिए, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है कि लगातार आपके लिए इस तरीके का बेहतरीन कंटेंट लाते रहे चैनल पे। चलिए तो फिर मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में नए कॉन्सेप्ट या स्ट्रेटजी के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए और अपनी प्रिपरेशन जोर शोर से करते रहिए। Thank you everyone.